एक सरकारी स्कूल की महिला नौजवान टीचर सुबह सुबह अपने घर के सभी काम निपटाकर नौ बजे स्कूल में पढ़ाने के लिए पहुंच जाती है। वह अपने हिंदी सब्जेक्ट की क्लास लेने लगती है, लेकिन तभी उसको ध्यान आता है कि शायद आज जल्दी जल्दी में वो गैस चूल्हे पर दूध को गर्म करता ही छोड़ आई है और वह क्लास में बच्चों को पढ़ाने लगी थी और क्लास ले रही थी। अब तुरंत तो वो घर जा नहीं सकती थी, इसलिए वह स्कूल के ही एक चपरासी को बुलाती है और उसे अपने घर की चाबियां देते हुए कहती है कि शायद मैं आज अपने घर का गैस का चूल्हा जलता हुआ छोड़ आई हूँ, मुझे याद नहीं आ रहा, तो क्या आप प्लीज मेरे घर जाकर चेक कर सकते हैं? तो दोस्तों वो तुरंत ही घर की चाबी लेकर वहां से निकल जाता है। लेकिन जब वो मैडम के घर पहुंचता है तो जले हुए दूध की स्मेल और धुएं से वो परेशान हो जाता है। लेकिन जब कुछ देर के बाद वह घर में इधर उधर घूमता है तो उसे मैडम के बारे में एक राज की बात पता चल जाती है, जिसे जानकर वो हैरान हो जाता है। दोस्तों बहुत ही रहस्यमय और प्रेरणादायक कहानी है। आइए जानते हैं पूरी कहानी की सच्चाई इस वीडियो में। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट है कि आप हमारी इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। दोस्तों ये कहानी यूपी के एक छोटे से गांव की है, जहां एक लड़की जिसका नाम मीनाक्षी होता है और उसकी उम्र करीब उनतीस साल होती है, एक सरकारी स्कूल में टीचर होती है। उसकी पोस्टिंग गोरखपुर जिले में होती है। जिस स्कूल में वो पढ़ाने के लिए जाती थी उससे करीब पांच से छह किलोमीटर दूर एक कमरा किराए पर लेती है और रोजाना अपनी स्कूटी से स्कूल आया जाया करती। एक दिन वो जल्दबाजी में स्कूल आती है तो स्कूल आने के बाद उन्हें अचानक से ध्यान आता है कि उन्होंने शायद गैस चूल्हे को जलता हुआ ही छोड़ दिया है। तुरंत वह स्कूल के चपरासी को बुलाती है और उसका नाम अरुण होता है स्कूल के चपरासी का। उससे सारी बात बताती है कि देखो ऐसी ऐसी बात है, क्या प्लीज आप इसी वक्त मेरे कमरे पे जा सकते हो? दोस्तों वो तुरंत कमरे की चाबी लेता है और फौरन अपनी मोटरसाइकिल उठाकर मैडम के घर पहुंच जाता है। पहुंचने के बाद वो लॉक खोलता है और जैसे ही दरवाजा खोलकर अंदर घुसता है तो वो देखता है कि वाकई में रसोई में गैस चूल्हा जल रहा है और दूध का बर्तन उस पर रखा हुआ है, जो कि अब जलकर पूरी तरह से काला पड़ चुका था। दूध के जलने की जो स्मेल और धुआं था वो पूरे कमरे में फैल चुका था। वो तुरंत कमरे की दोनों खिड़कियां खोलता है और दरवाजा तो पहले ही खुला हुआ था। कुछ समय बाद जब धुआं बाहर निकल जाता है और स्मेल भी थोड़ी कम हो जाती है तो वो अब कमरे में इधर उधर अपनी नजरें घुमाने लगता है। तो कमरे की कंडीशन को देखकर दंग रह जाता है। वो देखता है कि पचास साठ हजार रुपए जिनकी तनख्वाह है वे बड़े ही सिंपल तरीके से रह रही हैं। कमरे में एक कोने में सिंगल बेड पड़ा हुआ था जिस पर एक पतला सा बिस्तर बिछा हुआ था। कुछ रोजमर्रा पहनने जाने वाले कपड़े टंगे हुए थे। एक लकड़ी की रैक बनी हुई थी जिसमें कुछ फेमस लेखकों की किताबें रखी हुई थी। अब वे बर्तन को देखता है तो बर्तन पूरी तरह से जल गया था और काला हो चुका था।
अब वह सोचने लगता है कि मुझे क्या करना चाहिए, इस बर्तन को ऐसे ही छोड़ दूं या फिर साफ कर दूं। मैडम आएंगी तो फिर उन्हें ही रगड़ रगड़ कर मांजना पड़ेगा। उसका दिल दिमाग बड़े ही संकोच में पड़ जाता है। फिर वो फैसला करता है कि चलो इसमें कोई बड़ी बात तो है नहीं, मैं ही साफ कर देता हूँ, क्योंकि स्कूल में भी तो चाय पानी का काम वही देखता था। करीब एक डेढ़ लीटर दूध उस बर्तन में था जो पूरी तरह से जलकर काला पड़ गया था। अब वे उसे साबुन वगैरह से रगड़ रगड़ कर पूरी तरह से अच्छी तरह से साफ सुथरा करने लगता है। गैस चूल्हे की भी सफाई कर देता है। रसोई में भी हल्का पोंछा लगाकर मतलब सभी चीजों को बढ़िया से अच्छे जैसा पहले जैसा कर देता है और फिर थोड़ी देर के लिए उनके बेड पर बैठ जाता है। तभी उसकी नजर अलमारी में रखी हुई किताबों के बीच एक फोटो एल्बम पर पड़ती है। उत्सुकता के साथ उस एल्बम को उठा लेता है और देखना शुरू कर देता है, क्योंकि मीनाक्षी मैडम की जिंदगी के बारे में कोई कुछ भी नहीं जानता था। वे स्कूल में स्टाफ और टीचर से बहुत कम बात किया करती थी। जिस जगह वे कमरा लेकर रह रही थी, यहाँ भी किसी से कोई मतलब या वास्ता नहीं रखती थी। अपना जो जो काम कुछ भी काम होता था वह खुद ही कर लिया करती थी। किसी को कुछ भी उनकी जिंदगी के बारे में ज्यादा जानकारी नहीं थी। वे जब फोटो की एल्बम को पलट पलट कर देखने लगता है तो जो उनकी फोटो उसमें आ रही थी उन्हें देखकर अरुण बहुत ज्यादा सरप्राइज हो जाता है। करीब छह सात साल पुरानी वो फोटो की एल्बम थी। फोटो में मीनाक्षी बहुत ही खूबसूरत लग रही थी। जब उनकी उम्र करीब 20-22 साल की रही होगी तो वो बेहद खूबसूरत दिखाई पड़ रही थी। फोटो में उनके साथ एक लड़का भी दिखाई देता है। उस लड़के के साथ मीनाक्षी की बहुत सारी तस्वीरें हैं। तस्वीरों में वो एक दूसरे के साथ बहुत ज्यादा करीब होते हैं। उन्हें देखकर लग ही रहा था कि जैसे ये कोई एक कपल हो या फिर कोई गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड, जैसे ही बहुत ज्यादा खुशी में दिखाई दे रहे थे। अरुण पूरी एल्बम को देख रहा था और बहुत ज्यादा सोच में पड़ जाता है कि ये वही मीनाक्षी है। अब दोस्तों अरुण को काफी समय हो चुका था तो वो एल्बम को वापस उसी जगह रख देता है जहां से उसने उठाई थी। फिर कमरे से बाहर निकलकर दरवाजा अच्छी तरह से बंद करके ताला लगा देता है। इसके बाद वे स्कूल आ जाता है। फिर मैडम के सामने पहुंचता है तो मैडम पूछती है क्या हुआ, तो वो बोलता है कि क्या होता मैडम जी, जिसका आपको डर था वही गैस चूल्हा चालू था और सभी दूध जल गया था। पूरे घर में दूध जलने की गंध आ रही थी। आपको ये बात याद नहीं आती तो क्या होता। अब दोस्तों अरुण जो है वो मीनाक्षी मैडम को उनकी चाबी वापस कर देता है और दोनों अपने अपने काम में लग जाते हैं। अब जब स्कूल की छुट्टी के बाद मीनाक्षी अपने घर पहुंचती है तो देखती है कि सभी कुछ पहले की तरह साफ सुथरा है। वे ये सब देखकर बहुत हैरान रह जाती है और वो रास्ते में सोचती आ रही थी कि आज तो बर्तन पूरी तरह से जलकर काले पड़ गए होंगे और मुझे मांजने पड़ेंगे। लेकिन अरुण ने तो पहले ही सभी काम को बड़े अच्छे से कर दिया था। अगले दिन जब मैडम स्कूल जाती हैं तो अरुण को अपने पास बुलाती हैं और कहती हैं कि आपने क्यों इतनी परेशानी उठाई, आपको बर्तन मांजने या साफ करने की क्या जरूरत थी।
तो अरुण कहता है कि मैडम जी कोई बात नहीं, क्या मुझे मेरा तो काम यही है, वो आपको भी मांजने ही पड़ते, आपको परेशानी होती, यही सोचते हुए बस मैंने ही मान दिए। तो मीनाक्षी मैडम कहती हैं, मैं इतनी भी आलसी या कमजोर नहीं, अपना काम खुद कर लेती हूँ। तो फिर अरुण उनसे पूछता है कि वैसे मैडम जी आज तो आपके गैस चूल्हा बंद करके आई हो ना? फिर मीनाक्षी मुस्कुराते हुए बोलती है कि अरे मैं अब इतनी भड़क्कड़ भी नहीं हूँ, वो तो मैं कल किसी और के ख्याल में थी इसलिए गैस को बंद करना भूल गई थी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अब दोस्तों अरुण को थोड़ा सा मौका मिल गया था उनसे कुछ पूछने का और वह बहुत ही उतावला भी हो रहा था उनकी जिंदगी के बारे में जानने के लिए। तो वो बोलता है कि मैडम जी किसी के ख्यालों में इतना भी नहीं होना चाहिए, किसी के बिछड़ जाने से या छोड़ के चले जाने से हमारी जिंदगी खत्म नहीं हो जाती। अब मीनाक्षी अरुण की ये बातें सुनती है तो थोड़ा दंग हो जाती है कि आखिर ये कहना क्या चाह रहा है। लेकिन तभी घंटी बज जाती है और मैडम के क्लास लेने का समय हो जाता है। वो अपनी क्लास में चली जाती हैं और अरुण भी अपने काम से निकल जाता है। लेकिन जब लंच का टाइम आता है तो लंच के बाद की बेल जो की खाली जाती है। वे क्लास टीचर भी थी और अपना रजिस्टर ऑफिस का काम भी किया करती थी। उन्हें एक कमरा भी मिला हुआ था और वे अपने कमरे में बैठी हुई अपना काम ही निपटा रही थी कि तभी जो अरुण होता है वे उन्हें चाय पिलाने के लिए उनके कमरे में आ जाता है, क्योंकि उसका यही काम होता था। लेकिन वे आज काफी डरा हुआ था कि पता नहीं मैडम मेरे बारे में क्या सोचेंगी, क्या कहेंगी, क्योंकि सुबह जो मैंने उनसे बात कही थी कहीं उस बात से वो नाराज ना हो गई हो। फिर भी वो कमरे में जाता है और जैसे ही चाय टेबल पर रखकर जाने लगता है तो मैडम उसे रोकते हुए कहती है कि अरुण एक मिनट रुको, यहाँ कुर्सी पे बैठ जाओ, और पूछती है कि अब बताइए आप सुबह मुझसे क्या कहना चाह रहे थे, मैं कुछ समझी नहीं थी, और वैसे भी आप क्या क्या जानते हो मेरे बारे में। तो अरुण डरते डरते कहता है कि मुझे माफ करना मैडम, लेकिन मैंने कल आपकी वो पुरानी एल्बम देख ली थी, उसमें मैंने आपको जिस तरह से देखा आप बिल्कुल भी वैसे नहीं दिखाई देती, ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगती। तो वो कहते हैं कि किसी के बिछड़ जाने से, किसी के दूर जाने से या किसी के छोड़ जाने से हमारी जिंदगी खत्म तो नहीं हो जाती। वो तो किसी और के साथ होगा और अपनी जिंदगी को बड़े अच्छे से एंजॉय कर रहा होगा, और आप उनकी याद में इस तरह रहती हो, इतना उदास रहती हो। अब दोस्तों मीनाक्षी ये बात सुनते ही समझ जाती है कि अरुण उनसे क्या कहना चाह रहा है। दोस्तों अब वे रोने लगती हैं और रोते हुए कहती हैं कि अरुण काश कि वे मुझे भूल ही गया होता, काश वे किसी और के साथ ही अपनी जिंदगी को अच्छे से एंजॉय कर रहा होता, लेकिन यही हमारे बीच इसी दुनिया में होता तो मुझे इस बात की बहुत ज्यादा खुशी होती। अब अरुण को ये बात पता चली तो वो बहुत ही अचंभे में पड़ जाता है। उसके पैरों तले मानो जमीन ही खिसक गई हो, क्योंकि वह पूरी तरह से समझ चुका था कि जो लड़का उसके साथ एल्बम फ़ोटो में था या उनका दोस्त था, जो भी था, जो कुछ भी था, उसकी शायद डेथ हो चुकी है। मीनाक्षी रो रही थी। अरुण घबरा जाता है और फिर पानी का गिलास उनके हाथ में देता है और कहता है कि, मैडम, मुझे माफ़ करना, मुझे बिल्कुल भी इस बारे में नहीं पता था। आप अपने आंसुओं को साफ़ कर लो और पानी पी लो। मुझे इस तरह से बात नहीं करनी चाहिए थी। दोस्तों, वो पानी पीती है और खुद को संभाल लेती है। फिर कहती है कि इसमें तुम्हारी क्या गलती? लेकिन देखना मैं भी एक दिन इस दुनिया से चली जाऊँगी। मुझे उनकी बहुत याद आती है। मैं उन्हें भूल नहीं पा रही हूँ। मैं उनके बिना जी नहीं सकती। इतना कहकर वे एक बार फिर से रोने लगती हैं। अरुण उन्हें दिलासा देकर चुप कराता है और कहता है कि, मैडम, ईश्वर ने इस संसार में सिर्फ़ आपको ही ये दुख नहीं दिया। इस संसार में और भी ऐसे लोग हैं जिन्हें इससे भी ज़्यादा दुख मिले हैं। मुझे भी देख लो, जब मेरी शादी हुई थी तो बेहद खूबसूरत बीवी थी मेरी। उनसे मुझे दो बच्चों की खुशी भी मिली। सब कुछ बहुत बढ़िया चल रहा था। लेकिन एक बार मैं, मैंने अपनी बीवी बच्चों के साथ देहरादून घूमने के लिए गया था और अचानक हमारी कार का एक्सीडेंट हो जाता है, जिसमें हमारी पत्नी और दोनों बच्चों की मौत हो गई थी। लेकिन बदकिस्मती से मैं बच गया। ईश्वर से बस यही पूछता हूँ कि उसने मुझे अकेला क्यों छोड़ दिया? उसी हादसे में मेरी जान क्यों ना चली गई? तीन साल बीत चुके हैं। इस बात को आज भी मैं ईश्वर से बस एक ही सवाल करता हूँ कि उसने आखिर मुझे जीवित क्यों रखा? लेकिन कोई जवाब आज तक कहीं से भी नहीं मिला। दोस्तों, जब मीनाक्षी अरुण की ये दुख भरी कहानी सुनती है तो वह और भी ज़्यादा भावुक हो जाती है, क्योंकि उनका जो भी दोस्त था, जिसका नाम उज्जवल था, मीनाक्षी की जब नौकरी लगी थी तो वह लद्दाख घूमने के लिए अपने घर से परमिशन लेकर गया था और उज्जवल के साथ लद्दाख घूमने के लिए चली गई थी, क्योंकि दोनों की शादी होने वाली थी। दोनों कॉलेज के समय से ही एक अच्छे दोस्त थे तो घर वाले भी राज़ी हो जाते हैं और वे दोनों लद्दाख घूमने के लिए जाते हैं। लेकिन पहाड़ पर गाड़ी के साथ एक भयंकर रूप से एक्सीडेंट हो जाता है और इसी हादसे में उज्जवल की भी डेथ हो जाती है। मीनाक्षी को किसी तरह से बचा लिया जाता है, उनको ज़्यादा चोटें नहीं आती। अब दोस्तों, दोनों की कहानी एक जैसी थी। दोनों ही एक दूसरे को चुप कराते हैं, हिम्मत देते हैं और एक दूसरे का हौसला बढ़ाते हैं और उसके बाद दोनों को ही अपनी ज़िंदगी के नज़रिए और सोच बदल जाती है। जो मीनाक्षी होती है, उनकी फैमिली में दो भाई और एक छोटी बहन भी थी, जो सब पढ़े लिखे थे। मीनाक्षी की फैमिली ने उसे बहुत समझाने की कोशिश की, बेटा, अब तुम कोई दूसरा लड़का देखकर अपनी शादी कर लो। लेकिन वे उज्जवल को अभी तक नहीं भुला पाई थी। और इधर जो अरुण कुमार था, उनके भी परिवार वाले बहुत परेशान थे कि ऐसे हमारा लड़का कैसे अकेला अपनी ज़िंदगी बिताएगा। दोस्तों, अरुण की उम्र करीब तीस साल थी। उसकी बीवी बच्चे तो तीन साल पहले गुजर चुके थे। वे भी आज उन्हें नहीं भुला पाया था।
और तीन साल पहले मीनाक्षी के साथ भी सेम हादसा हुआ था। वे भी अपने प्यार को नहीं भुला पाई थी। अब दोस्तों, इन सब के बाद दोनों एक दूसरे के सुख दुख के साथी बन जाते हैं। दोनों ही एक दूसरे की भावनाओं को अच्छी तरह से समझने लगे थे और धीरे धीरे अब इन दोनों के बीच नजदीकियां बढ़ने लगी थी और अब दोनों एक दूसरे से प्यार करने लगते हैं और ईश्वर को भी शायद यही मंजूर था। दोनों ही अपनी जिंदगी में भटके हुए थे, लेकिन ईश्वर की कृपा से दोनों को फिर से जीने का सहारा मिल गया था। दो तीन साल इन दोनों का अफेयर चलने के बाद ये दोनों शादी करने का फैसला करते हैं। इनके परिवार वाले भी इस बात से बहुत खुश होते हैं कि उनके बच्चे फिर से अपनी जिंदगी को आबाद कर रहे हैं। भले ही अरुण एक चपरासी था और मीनाक्षी एक टीचर थी, लेकिन दोनों के बीच विचारधाराएं सेम थी और एक दूसरे से ये लव मैरिज कर लेते हैं। दो साल के बाद इनके घर में एक खूबसूरत सा बेटा जन्म लेता है। बेटे के जन्म से दोनों की खुशियों में चार चांद लग जाते हैं। अब परिवार में हंसी खुशी का माहौल था और वे जिंदगी में बहुत ज्यादा खुश थे। दोस्तों, ये थी आज की कहानी। आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।